DRM कोटा में रेलवे Apprenticeship के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। तो इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि DRM कोटा में जो Apprenticeship की वैकेंसी आई हुई है, इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है और आयु सीमा क्या मांगी गई है, कब से कब तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे और इसका एग्जामिनेशन शुल्क क्या है, तो इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये नोटिफिकेशन है जो कि मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय कार्मिक विभाग कोटा से जारी किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं विज्ञापन क्रमांक दिया हुआ है, विषय दिया हुआ है अप्रेंटिस एक्ट 1961 के अंतर्गत एक प्रशिक्षुओं trade apprentice की भर्ती पश्चिम मध्य रेलवे कोटा मंडल। संदर्भ यहाँ पर दिया हुआ है, नीचे दिया हुआ है कि अप्रेंटिस एक्ट 1961 तथा अप्रेंटिस नियम उन्नीस सौ बासठ के अधीन प्रशिक्षण में भाग लेने के लिए पश्चिम मध्य रेलवे कोटा मंडल में 716 एक्ट अप्रेंटिस की भर्ती हेतु निम्नलिखित शर्तों को पूरा करने वाले उम्मीदवारों से निर्धारित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। योग्य उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन दिनांक 30 अप्रैल 2021 तक triple W dot M P online dot G O V dot in पर उपलब्ध निर्धारित प्रोफार्मा में आवेदन करें। अप्रेंटिस एक्ट 1961 के अंतर्गत प्रशिक्षण हेतु विभागवार निम्न कोटियों में प्रशिक्षुओं की भर्ती निम्नानुसार पदों पर होगी। कोटा मंडल के लिए एक्ट अप्रेंटिसों का विवरण यहाँ पर दिया हुआ है, क्रमांक है, ट्रेड दिया हुआ है, एक्ट अप्रेंटिसों की संख्या दिया हुआ है कैटेगरी वाइज, जैसे कि इलेक्ट्रीशियन का 55 जनरल के लिए, एससी के लिए 20, एसटी के लिए 10, ओबीसी के लिए 36, ईडब्ल्यूएस के लिए 14, टोटल 135 दिया हुआ है इलेक्ट्रीशियन का। तो इसी तरह से आप यहाँ पर सभी पद के लिए देख सकते हैं, टोटल 716 वैकेंसी दी गई है। इसके नीचे यहाँ पर पीडब्ल्यूडी के लिए दिया हुआ है, तो आप आसानी से देख सकते हैं। और हम आपको यहाँ पर आयु सीमा दिखा देते हैं। उम्मीदवार की आयु सीमा दिनांक 1 अप्रैल 2021 को न्यूनतम 15 वर्ष होनी चाहिए तथा अधिकतम 24 वर्ष, यानी कि 24 वर्ष पूर्ण नहीं होना चाहिए, 24 वर्ष से कम होना चाहिए। अजा अजजा उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में 5 वर्ष की छूट है। अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में 3 वर्ष तक की छूट है। शारीरिक विकलांग उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्ष की छूट है। निर्दिष्ट जाति प्रमाण पत्र नियत अवधि से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर दिया गया है कि उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त संस्थान से 10वीं परीक्षा उत्तीर्ण या इसके समकक्ष परीक्षा 10+2 परीक्षा प्रणाली न्यूनतम 50% अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ में उम्मीदवार एनसीवीटी, एससीवीटी से मान्यता प्राप्त औद्योगिकी संस्थान से संबंधित ट्रेड में आईटीआई होना अनिवार्य है। आवेदन की तिथि को निर्धारित योग्यता होना आवश्यक है। प्रतीक्षित परीक्षा परिणाम वाले उम्मीदवार पात्र नहीं होंगे।
प्रशिक्षण अवधि यहाँ पर दिया हुआ है डीजीईटी फरीदाबाद एवं आरडीएसडीई जयपुर के नियमानुसार एवं रेलवे बोर्ड से जारी निर्देशानुसार पारिश्रमिक स्टाइपेंड यहाँ पर दिया जाएगा बताया गया है। तो इसके लिए वर्तमान प्रचलित नियमानुसार बैंक खाते के माध्यम से भुगतान किया जाएगा। कृपया आधार कार्ड एवं पैन कार्ड तैयार रखें। आवेदन का तरीका यहाँ पर बताया है कि आवेदन तथा बुलावा पत्र निर्धारित फॉर्मेट में निर्धारित शुल्क एवं दस्तावेजों के साथ भरें। ऑनलाइन आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपये एवं पोर्टल शुल्क रुपये सत्तर देय होगा। जीएसटी का भुगतान करना होगा। अजा अजजा शारीरिक विकलांग एवं महिला उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क देय नहीं है, परंतु पोर्टल शुल्क देय होगा। फीस नॉन रिफंडेबल होगी। प्रत्येक उम्मीदवार को आवेदन करने से पूर्व नई वेबसाइट जो यहाँ पर दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर पंजीकरण करना आवश्यक है। पंजीकरण करते समय पोर्टल में उम्मीदवार का नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, कक्षा दसवीं की परीक्षा या उसके समकक्ष परीक्षा, टेन प्लस टू परीक्षा प्रणाली की अंक सूची प्रमाण पत्र में दर्ज वर्तनी के अनुरूप होना चाहिए, जिससे भविष्य में कॉन्ट्रैक्ट रजिस्ट्रेशन में असुविधा न हो। पंजीकरण के उपरांत उम्मीदवार को अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटी टैब में establishment name DRM office Kota west central railway को संबंधित ट्रेड कोर्स में अप्लाई करना होगा, जिसका प्रिंट आउट दस्तावेज सत्यापन के समय इस कार्यालय में प्रस्तुत करना होगा। नीचे अंतिम तिथि दिया हुआ है तीस अप्रैल 2021, समय तेईस बजकर के उनसठ मिनट तक। और बताया है कि ऑनलाइन आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेकर हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रखें, जिसकी आवश्यकता स्क्रीनिंग के लिए बुलाए जाने पर होगी। विशेष यहाँ पर दिया गया है तो आप आसानी से देख सकते हैं क्या विशेष है। भर्ती की प्रणाली यहाँ पर दिया गया है। एक अप्रेंटिसों का चयन दसवीं या समकक्ष परीक्षा टेन प्लस टू परीक्षा प्रणाली के प्राप्तांकों के आधार पर किया जाएगा। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को मूल प्रमाण पत्रों तथा मेडिकल फिटनेस प्रमाण पत्र के सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। और भी यहाँ पर निर्देश दिया हुआ है तो आप आसानी से देख सकते हैं क्या क्या निर्देश दिया गया है। हम आपको कंप्लीट जानकारी नीचे तक दिखा देते हैं। ट्रेनिंग का करार यहाँ पर दिया गया है, चिकित्सा परीक्षण दिया हुआ है तो आप आसानी से देख सकते हैं। और यहाँ नीचे दिया गया है कृत्य मंडल रेल प्रबंधक पश्चिम मध्य रेल कोटा, प्रतिलिपि यहाँ पर दिया गया है तो आप आसानी से देख सकते हैं। तो ये था जो पश्चिम मध्य रेल कोटा में trade apprentice के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है, इसका विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न या फिर कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं, इसका रिप्लाई जितना जल्दी संभव होगा आपको दे दिया जाएगा। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.